Hi friends, fourteenth and fifteenth new moon, जिसका बेसब्री से इंतज़ार हम लोगों को रहता है सारे मून्स में से, जैसे कि फुल मून का इंतज़ार रहता है रिचुअल्स के लिए, रेमेडीज़ के लिए, वैसे ही अब न्यू मून आ रहा है फोर्टीन्थ एंड फिफ्टींथ को, दोनों दिन है। सी बेसिकली दोनों दिन कैसे हैं, फोर्टीन्थ को रात को नौ बजे के बाद आपका न्यू मून स्टार्ट हो रहा है और फिफ्टींथ जैसे बारह बजे के बाद फिफ्टींथ की डेट लग जाएगी और वो फिर एक बज रात के एक बजे जाके ख़त्म होगा न्यू मून का जो इफेक्ट रहता है। ओके, बट ऐसा नहीं होता। मैं जनरली बोलती हूँ कि जब भी ऐसे कोई मून्स होते हैं, लाइक फुल मून है, न्यू मून है, एक दिन पहले एक दिन बाद, तीन दिन की कंसिडरेशन हमेशा रहती है, तीन दिन तक उसका इफेक्ट रहता है। तो ये जो न्यू मून है इस पे अगेन हम goddess hekate की ritual कुछ ना कुछ तो डिफरेंट करेंगे ही करेंगे। Goddess hekate बहुत मिराकुलस हैं, सबकी Wishes मैनिफेस्ट हुई हैं रिचुअल्स रेमेडीज़ करने से। जिन लोगों को अभी तक कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं goddess से, अभी तक नहीं सुना है उन्होंने, वैसे मैंने बोला है कि आप किसी भी एनर्जी को फोर्स नहीं कर सकते, उनके ऊपर है कि वो आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं कि नहीं। मैक्सिमम लोगों को एक बार के कॉल में ही कनेक्ट करती हैं और तुरंत हेल्प मिली है। इनकी सक्सेस स्टोरी की तो लाइन है, ओके, मतलब ख़त्म ही नहीं होती, कभी सक्सेस स्टोरी कम ही नहीं पड़ती, बहुत सी पोस्ट ही नहीं कर पाती मैं, ऐसा हो जाता है। तो अभी यस फोर्टीन और फिफ्टीन को आप क्या करोगे, थोड़ा सा ट्विस्ट है इस बारी। ठीक है, मैंने रेमेडीज़ डाले हैं बाकी न्यू मून्स पे, तो बहुत सारे लोग लिखते हैं कि मैम हम उसको भी कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हो, आप सेम रेमेडीज़ हर न्यू मून पे रिपीट कर सकते हो, ठीक है। सो यस, उनको अगर करना है तो आप कर सकते हैं। न्यू अच्छा, जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं goddess hekate कौन है, तो उनके लिए बहुत सारी वीडियोज़ हैं। किसी ने सजेस्ट किया था कि एक playlist बना के उसमें डाल दीजिए, मैं वो ज़रूर कोशिश करूँगी कि goddess hekate के नाम से एक playlist बना दूँ जिसमें कि उनका chant, switch word, goddess Hekate magic begin now, या फिर उनको क्या ऑफरिंग्स हैं, कैसे उनसे हम प्रे करते हैं, क्या उनकी प्रेयर्स हैं, कौन है वो, वो सारी चीज़ें उसमें होंगी, ठीक है। अब यहाँ पे फोर्टीन्थ और फिफ्टीन, मतलब कल तेरह तारीख है, परसों चौदह पंद्रह तारीख को दोनों दिन आपने करना है। आप पंद्रह की रात को भी कर सकते हो बेशक से। यहाँ पे हम, मैं ये बता रही हूँ कि पंद्रह को जैसे कि एक बज के जो सुबह वाला होता है, रात में जो एक बजा होता है, उसी टाइम पे वो तिथि ख़त्म हो जाती है। बट आपको ऐसा कुछ भी नहीं सोचना है, आप फोर्टीन फिफ्टीन दोनों दिन कर सकते हो। फोर्टीन को कर सकते हो, जिन्होंने फोर्टीन मिस किया वो फिफ्टीन को कर सकते हैं, मतलब आप कर सकते हो दोनों दिनों में, ठीक है। एक चीज़ और बता दूं, goddess hekate के रिचुअल्स बहुत बार ऐसा होता है कि हम न्यू मून पे नहीं कर पाते, ठीक है। तो न्यू मून की जगह आप मंथ के एंड में कर सकते हो, मतलब जो आखिरी दिन होता है महीने के अंत का, ठीक है, लाइक थर्टी या थर्टी फर्स्ट होगा, ओब्वियसली फेब में आ गए तो ट्वेंटी एट होगा। तो ये जो डेट्स हैं, लास्ट डे है मंथ का, उस दिन भी इनके रिचुअल्स होते हैं, उस दिन भी आप कर सकते हैं। और आप क्या fourteen, fifteen and last day भी कर सकते हैं। मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आपकी क्वेरीज आएंगी, इसीलिए यहाँ पे क्लियर कर रही हूँ कि येस कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पे आते हैं अपने अपने रिचुअल्स के साथ। अगेन हम हनी यूज़ करेंगे, ठीक है, और एक पेन, बस पेपर की ज़रूरत नहीं है इस बारी। अभी आप अपने उल्टे हाथ पे जो साइन यहाँ पे आपको दिख रहा है, एक सर्कल और चार सेमी सर्कल्स जो इर्द गिर्द उस सर्कल के बने हुए हैं, जिस तरह से आप इसमें देख रहे हैं, ऐसा साइन आप ब्लैक कलर के पेन से या ब्लू कलर के पेन से आप अपने लेफ्ट हैंड के हथेली में यहाँ पे बनाएंगे, बिल्कुल मिड में, सेंटर में यहाँ पे बनाएंगे, छोटा सा ऐसे करके, और ये साइन बनाएंगे। ये एक तो साइन है विश साइन, सबसे पहले विश साइन है, ठीक है। अब जब ये आपने बना लिया, इसके बाद आप इसके ऊपर अगर आपके पास अपनी चाबी पड़ी हुई है तो वो चाबी रख लेंगे Goddess Hekates की, क्योंकि वो साथ में चार्ज भी हो जाएगी यहाँ पे, ठीक है। वो चाबी रख लीजिए। जिनके पास चाबी नहीं है वो सिंपल ऐसे ही हाथ रखेंगे और इस हाथ के ये जो विश साइन बनाया है, इस साइन के ऊपर कुछ करना है वो बता रही हूँ। पहले ये बता दूं कि जिनके पास चाबी है वो तो चाबी रखेंगे, जिनके पास चाबी नहीं है वो आ, या चाबी है वो चाबी भी रखेंगे, और जिनके पास, जिन लोगों ने मून स्टोन लिया है, क्योंकि moon stone is a crystal of goddess Hekate मान लो आप, ठीक है, तो Goddess Hekates बहुत कनेक्टेड आप कह सकते हो मून स्टोन के साथ। तो मून स्टोन आप यहाँ पे अपने हथेली के बीच में रखेंगे। बहुत से लोगों ने जिनको कंसीव करना था मून स्टोन लिया है, उनको मैं बता रही हूँ, प्लीज़ अपने लेफ्ट हैंड पे ऐसा ही विश सर्कल बनाएंगे, बीच में अपना मून स्टोन रखेंगे। ब्रेसलेट है, ब्रेसलेट निकालिए इस तरह से और अपना बीच में ऐसे आप हथेली के बीच में रख लीजिए, आपका सर्कल इसके अंदर बना हुआ है। आपने रख लिया सिंपल। चाबी भी आप इसी के बीच में रखेंगे, तो जो काम होगा आपके हाथ पे ही होगा, बस आपको शहद अलग रखनी है। आप एक कटोरी में शहद निकाल लो, एक दो चम्मच, वो चलेगी, नहीं तो आपके पास शीशी है तो आप शीशी में ले लो, जैसे भी आपको कंफर्टेबल लगता है। रात में करना है इसको, चौदह तारीख की रात को आप कोशिश करना नौ बजे के बाद इस एक्टिविटी को करो, और नौ क्या साढ़े नौ बजे के बाद आप इस एक्टिविटी को करो, मतलब नाइन थर्टी के बाद, क्योंकि नाइन थर्टी सिक्स अराउंड शायद न्यू मून की तिथि शुरू हो रही है, इसलिए नाइन थर्टी के बाद आप इस एक्टिविटी को करना फोर्टीन्थ को। इस तरह से रख के, चाबी भी बीच में है, आपका मूनस्टोन भी हो गया। जिनके पास मूनस्टोन नहीं है अपनी सिर्फ चाबी रख के बैठिए, जिनके पास चाबी भी नहीं आज तक रखी है वो प्लीज़ एक चाबी लीजिए, घर में कोई भी स्पेयर पड़ी हुई की छोटी सी, आप इस स्पेल्स के लिए रख सकते हैं कि आप हर न्यू मून पे या मंथ के एंड पे आप ये स्पेल या ritual ये रेमेडी कर सकते हैं अपनी अपनी Wishes Ke liye, ठीक है। इस तरह से रखने के बाद आप आराम से एक जगह बैठ जाइए, हो सके तो फर्श पे बैठ जाइए, ठीक है। थोड़ा सा हम जब You know, धरती पे बैठते हैं तो एक अलग ताकत मिलती है हमें, ठीक है, यूनिवर्स, राइट। तो अभी इस चीज़ को करने के बाद आप अपने शहद को लोगे चम्मच से और शहद बीच में ड्रिप करोगे। जो आपने साइन बनाया है उस साइन पे आप शहद गिराएंगे, एक चम्मच, दो चम्मच, ठीक है। आप जितना भी गिराना चाहते हैं वो आप धार बना के गिराओगे, उस धार को देखते हुए जब तक कि वो, अ, शहद ड्रिप हो रहा है, गिर रहा है, उतना कि जितना आपके हाथ में इकट्ठा हो जाए। बहुत मैसी नहीं करना है कि सभी इधर उधर फैल रहा है, बहुत आराम से आपकी हथेली में जितना आ जाए, एक चम्मच ही आएगा, उससे ज़्यादा नहीं, ठीक है। तो एक चम्मच आप आराम से धीरे से ड्रिप कीजिए, जब वो धार गिरे तब आपको goddess Hekate magic begin now, goddess Hekate magic begin now, goddess Hekate magic begin now, इस तरह का चैंट करते रहना है। काउंट्स में नहीं करना है, काउंट्स में करने से फोकस शिफ्ट होता है, इसलिए काउंट्स में मना कर रही हूँ, ठीक है। आप सिर्फ उस धार को गिराएंगे और उस धार को देखते हुए जब तक कि वो धार गिर जाए, ठीक है। अगर आपकी धार पाँच दस सेकंड में गिर जाती है कोई बात नहीं, आप उतनी धार को, उस धार को देखते हुए, वो जो ड्रिप कर रहे हो आप शहद, उसको देखते हुए आपने बोलना है goddess Hekate magic begin now. जब वो धार पूरी, जब वो शहद पूरा आपने गिरा लिया अपने हाथ में, पूरा शहद है, चाबी भी है, ब्रेसलेट भी है और शहद है, तब आप फिर इसके बाद आप क्या करोगे, अपने शहद को साइड करो, हाथ को ऐसे ही रखोगे आप, उल्टे हाथ को, ठीक है। और फिर आप आराम से उसी चाबी को देखते हुए उस विश का जो साइन सर्कल बनाया है आपने अपने हाथ में, उस सर्कल को देखते हुए आप अपनी अपनी Wishes Ke लिए प्रे करोगे goddess से, ठीक है। अब जब आपने प्रे कर ली, प्रेयर करनी है, प्रेजेंट टेंस और पास्ट टेंस में मत उलझना, सिर्फ प्रेयर। मेरी सो एंड सो विश है वो पूरी हो जाए, मुझे मेरे पार्टनर का कॉल आ जाए, मेरे एग्जाम्स अच्छे हो जाए, या जिस भी तरह की विश है, वो विश जब आपने कर ली तब आप अपने इस ब्रेसलेट को हटाएंगे, ठीक है। इसमें अगर शहद लग गया है इसको पानी में वॉश करेंगे, सिर्फ प्लेन वाटर में वॉश करोगे। वॉश करके आप अपना ब्रेसलेट तो पहन लोगे, चाबी को अगेन प्लेन वाटर में पहले वॉश करने से पहले ध्यान रखिएगा, चाबी और इसको आप हटा के एक प्लेट में रख लें, अ, क्योंकि वो स्टिकी हो जाएगा, चिपचिपा हो जाएगा शहद से, तो उसको एक साइड में किसी बर्तन में, प्लेट में, बाउल में, जिसमें भी रखना उसमें रख दो। और ये जो बाकी का शहद आपके हाथ पे है इसको आप एक कटोरी में डालोगे, वापस से इस तरह से करके निकालोगे तो वो एक छोटी सी कटोरी में आ जाएगा। उसमें निकाल करके ये जो छोटी सी बाउल है, बोल है, इसको आप प्लीज़ अपने घर के बाहर रखेंगे। आप टेरेस पे रख सकते हैं, बालकनी में रख सकते हो, अपने खिड़की पे रख सकते हो, लेकिन ये ऑफरिंग है goddess hekate की। So this there is a twist this time, complete turn है इस वाले ritual में, तो इसको आप पीछे वाले के साथ कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। अगर आप पहले की वीडियोस में जो ritual बताए थे वो करना चाहते हो तो बिल्कुल वैसे ही करना जैसे कि उसमें बताया है, उसको इसके साथ क्लब नहीं कर सकते हो। अगर वो भी करना है, ये भी करना है, दोनों करना है तो आप फोर्टीन को ये करो, फिफ्टींथ को वो कर लो, एक ही दिन में दोनों नहीं करने हैं। ओके, सो वेरी सब कुछ बहुत क्लियर है यहाँ पे। अच्छा, अब जब ये शहद आपने सारा उस बाउल में इकट्ठा कर लिया, तब बेशक से आप जा कर के अपने ब्रेसलेट को, अपने मून स्टोन को, बेसिकली क्रिस्टल को आप जाके वॉश कर लीजिए रनिंग वाटर में, मतलब पानी में धो लीजिए, और इसको भी चाबी को धो करके चाबी अपने पास रखिए, चार्ज हो चुकी है ये, ब्रेसलेट पहन लीजिए। ब्रेसलेट में भी अगेन येस इन्वोकेशन है, पावर्स है, आपकी विशेज़ हैं, सब कुछ है। तो ये ब्रेसलेट अलग से मिरेकल करेगा। नाउ अभी जो शहद आपने इकट्ठा किया है वो है ऑफरिंग। आप ये बोल करके कि गॉड ये आपकी ऑफरिंग है, शहद आपकी ऑफरिंग है और ये आपकी ऑफरिंग है। इस शहद को आप बाहर रात भर छोड़ोगे, मॉर्निंग में इसको वॉश करके आप डिस्पोज कर दो, डिस्कार्ड कर दो, पर ये रात भर रहेगा। चाहे आप अपने कमरे की खिड़की के पास ही रख दें, विंडो के पास ही रख दें, ठीक है, ताकि बाहर की एनर्जीज इसमें आएँ, या तो फिर कम्प्लीटली इसको घर से बाहर बालकनी में रखें, टेरेस पे रखें, कहीं पे भी रखें, बाहर खुले आसमान के नीचे रख दें, ठीक है। मॉर्निंग आप इसको ले आएँ बाउल को और वॉश करके कंप्लीट ख़त्म। सो आई होप बहुत क्लियर है, बहुत ईजी है, बहुत ईजी ritual है इस बार न्यू मून का। Goddess lilith से प्रे करने के लिए, येस प्लीज़ Goddess lilith की पावर्स को हम जानते हैं कि कितना ज़्यादा हेल्पफुल है। जिनको Goddess Hekates से हेल्प नहीं मिली उनको Goddess lilith से तुरंत मिली है, ओके। और इनका प्रेयर करने का बहुत आसान तरीका है, आप मिरर के सामने खड़े होइए, Goddess lilith से आप प्रे कीजिए, उनको आप बुला सकते हो। अगेन आप same goddess Lilith magic begin now chant कर सकते हो। एंड जब भी Goddess lilith से आप प्रे करें, हमेशा ये ज़रूर ध्यान में रखें कि आपको बड़ा कॉन्फिडेंट, बड़ा अच्छा पॉजिटिव अपने लिए आप वर्क कर रहे हो, ठीक है। सेल्फ लव में हो हंड्रेड परसेंट, उन्हीं की Goddess lilith जल्दी सुनती हैं, ओके। सो तब आप यस मिरर में आप एक पा, एक ग्लास पानी की ऑफरिंग होती है Goddess lilith को, हमेशा ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं। आप मिरर में प्रे कर लो, जो भी आपकी प्रेयर्स हैं मिरर में खड़े होके कभी भी सारे दिन में कभी भी आप प्रे कर सकते हो। आप बोल सकते हो कि मेरी सो एंड सो विश पूरी होगी तो मैं एक गिलास पानी ऑफर करूँगी। वो पानी आप एक गिलास का भर के किसी भी कॉर्नर में आप रखिए घर के शांति की जगह में कि ये आपकी ऑफरिंग है, बाद में उस पानी को आप पेड़ पौधों में डाल दीजिए। बहुत सिंपल है, जितने भी प्रेयर्स हैं, जो भी रिचुअल्स बता रही हूँ, बहुत सिंपल है, बट इसको करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अपने मनी से रिलेटेड जो लोग कर रहे हैं तो प्लीज़ एक का सिक्का आप ऐसे ही चाबी के साथ रख सकते हैं और उसके ऊपर आप ये हनी, जब आप सारा ही ड्रिप करोगे हथेली में ही तो उसके ऊपर भी आ जाएगा। बाद में उस एक के सिक्के को वॉश करके अपने वॉलेट में, पर्स में या फिर मनी मैग्नेट की तरह जहाँ भी रखना है आप रख सकते हो, वो आपको हेल्प करेगा मनी से रिलेटेड। कोई अगर मनी से रिलेटेड विश है, इतनी पर्टिकुलर अमाउंट कुछ मन में चल रहा है कि एकदम से अर्जेंट नीड है और मिल जाए, तो आप उसके लिए भी कर सकते हो। सेम ऐसे ही वो सिक्का भी आपका इसी विश सर्कल के बीच में हथेली पे रहेगा। ओके, सो बहुत इफेक्टिव है एंड येस आप लोगों को करना ही करना है। सो न्यू मून है एंड अपनी अपनी Wishes जल्दी जल्दी मैनिफेस्ट कीजिए। So that's all, thank you so much and God bless you all.